चलिए आज हम मॉडर्न हिस्ट्री में एक कदम और आगे बढ़ेंगे। देखिए, हम रेवोल्यूशनरी मूवमेंट्स का टॉपिक कंप्लीट कर रहे हैं। इसमें हमने कल part one the revolutionary movement deliver किया था, जिसमें हमने आपको बिगिनिंग बताई अच्छे से और डिफरेंट डिफरेंट एरिया वाइज हमने revolutionary activities, individual heroic act, ये सब आपको डिलीनेट करके दिए, जिसमें हमने महाराष्ट्र का जिक्र किया, पंजाब का जिक्र किया, बंगाल का जिक्र किया, अदर स्टेट्स का, मद्रास का जिक्र किया, अब्रॉड में किस तरह की एक्टिविटी हुई इसका जिक्र किया। ये सारे इवेंट हमने कल आपको समझाएं। अब हम सेकंड फेज़ की तरफ आ चुके हैं। आज हमें इसका जिक्र करना है जो कि 1922 ऑनवर्ड्स से शुरू होगा। देखिए, 1922 ऑनवर्ड्स जब हम इस रेवोल्यूशनरी मूवमेंट के बारे में पढ़ेंगे, जिसे रेवोल्यूशनरी टेररिस्ट मूवमेंट के बारे में कहा जाता है, इसके दो आपको स्ट्रैंड नज़र आएंगे, दो शाखाएं, दो भुजाएं नज़र आएंगी। एक स्ट्रैंड रहेगा जिसमें पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश यानी कि ओल्ड सेंट्रल प्रोविंसेस ये कवर होंगी, तो ये एक भुजा रहेगी। और जो दूसरी शाखा रहेगी वो रहेगी द बंगाल। जो ये Punjab, Uttar Pradesh, Bihar, Madhya Pradesh, old central provinces का जिक्र मैं कर रहा हूँ, इसे हम द नॉर्दर्न रेवोल्यूशनरीज कहेंगे और उसको हम the Bengal revolutionary, the east revolutionary. तो नॉर्थ और ईस्ट रेवोल्यूशनरीज को हम दो तरह से आज यहाँ पर पढ़ेंगे आपको। ऑब्वियस सी बात है, जब नॉर्थ रेवोल्यूशनरीज की बात करेंगे तो हम बात करेंगे भगत सिंह की, और जब हम ईस्ट रेवोल्यूशनरीज की बात करेंगे तो बात करेंगे चिटागोंग आर्मरी रेड की, यानी कि सूर्य सेन की। इनके ऊपर आज जिक्र होगा। देखिए, इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो फर्स्ट फेज़ था रेवोल्यूशनरी मूवमेंट का, जिसका मेन एक्टिव पीरियड माना जाता है 1905 का स्वदेशी मूवमेंट, उसका आउटराइट सप्रेशन किया ब्रिटिशर्स ने 1907 से 1915 के बीच में बहुत सारे ऐसे लॉज ला करके जो मैंने आपको कल भी बताए थे। अब उसके बाद हुआ ये कि बहुत से रेवोल्यूशनरीज को काला पानी की सज़ा दे दी गई, बहुत से रेवोल्यूशनरी हैंग कर दिए गए और बहुत से भारत से चले गए, एस्केप कर गए। जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई तो उसके दौरान रेवोल्यूशनरीज ने अपनी एक्टिविटीज़ को दोबारा रिवाइव करना चाहा भारत में, लेकिन उन्हें भारत के उस समय के मेन स्ट्रीम नेशनलिस्ट पॉलिटिशियंस का समर्थन और साथ नहीं मिला। उस समय ब्रिटिशर्स भी ये चाहते थे कि इस तरह का कोई टर्बुलेंस ना हो भारत में, इसलिए उन्होंने बहुत ही सख्त कानून उस समय में लागू किए, जिसकी वजह से रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ नहीं हो पाई। 1918-19 आते तक ब्रिटिशर्स की भी पॉलिसीज़ कुछ इस तरह की हो चुकी थी कि 1919 का जो रिफॉर्म वो लेकर के आ रहे हैं, यानी कि मॉन्टेग चैम्सफोर्ड रिफॉर्म, उसमें उन्हें भारत का एक रिसेप्टिव एटीट्यूड मिले, इसके लिए उन्होंने पॉलिटिकल प्रिजनर्स को रिलीज़ कर दिया था। ऐसे में ये वही दौर था जब 1915 में गांधी जी की भारत में एंट्री हो चुकी थी और गांधी के एडवेंट के साथ ही सिचुएशन बदल चुकी थी पॉलिटिकल स्ट्रगल की। जो कांग्रेस अब तक एक एलिटिस्ट सेक्शन तक सीमित थी, अब वो मास स्ट्रगल की तरफ बढ़ रही थी और गांधी मास आइडियोलॉजी में बिलीव करते थे। ऐसे में अब ये हो रहा था कि जो ओल्ड रेवोल्यूशनरीज का बैंड था, जो कुछ प्रिजन से रिलीज़ किए गए या जो कुछ प्रिजन के बाहर थे, उनका मानना ये था कि वह समय बीत चुका है जिस समय के तहत हम इंडिविजुअल हीरोइक एक्ट कर रहे थे। अब हमें थोड़ा सा इस समय की नज़ाकत को समझना होगा और पॉलिटिकल एटमॉस्फेयर कंट्री का चेंज हो चुका है, हमें इस एटमॉस्फेयर के साथ जाना चाहिए।
इस समय में जहां एक तरफ अंग्रेजों का प्रयास ये हो रहा था कि पॉलिटिकल प्रिजनर्स को रिलीज़ किया जाए और 1919 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट को के लिए इंडिया में माहौल रिसेप्टिव बनाया जाए, वहीं दूसरी तरफ भारत में गांधी और चितरंजन दास भी ये प्रयास कर रहे थे कि किस तरह से रेवोल्यूशनरीज को अपने साथ जोड़ा जाए या फिर उन्हें यह कहा जाए या इस बात के लिए मनाया जाए कि कम से कम वो जब तक नॉन कॉपरेशन मूवमेंट या सत्याग्रह का दौर चलेगा उस समय के लिए शांत रहें। ऐसे में गांधी जी के द्वारा और चितरंजन दास के द्वारा, चितरंजन दास ऑलवेज कांग्रेस और रेवोल्यूशनरीज के बीच में एक इमोशनल कड़ी के तौर पर काम करते रहे हैं। इनके द्वारा एफर्ट्स किए गए, बहुत सारे रेवोल्यूशनरीज को उस वक्त जाकर के मिला गया और उस मुलाकात का ही ये नतीजा रहा कि बहुत से रेवोल्यूशनरीज ने कांग्रेस के नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के लाने के लिए जो नागपुर में सेशन होल्ड किया था, उस नागपुर सेशन में बहुत से रेवोल्यूशनरीज ने पार्टिसिपेट किया और वो कांग्रेस के तहत नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में भाग लेने के लिए भी शामिल हुए। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। इन नॉन कॉपरेशन में मूवमेंट में भाग लेने वाले कुछ मुख्य उस समय के रेवोल्यूशनरीज के नाम मैं आपको बता देता हूँ, जिनमें जोगेश चंद्र चटर्जी आते हैं, सुखदेव आते हैं, भगवती चरण वोहरा आते हैं और ऐसा कहा जाता है भगत सिंह ने भी इसमें पार्टिसिपेशन किया था। तो ये वो मेन लीडर्स हैं जिनके नाम आपको हमेशा याद रखने हैं, जोगेश चंद्र चटर्जी, भगवती चरण वोहरा और सुखदेव। इन्होंने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में उस समय में पार्टिसिपेशन किया था। एक अच्छी खासी जील भारत में नज़र आ रही थी। गांधी जी के द्वारा नॉन कॉपरेशन मूवमेंट और passive resistance, complete non violence, complete boycott of swadeshi articles, promotion of the khadi, promotion of the tolerance, ये सारी चीज़ों का प्रयोग उस समय में किया जा रहा था और ये मूवमेंट काफ़ी बड़े स्तर पर फैल भी चुकी थी। लेकिन अचानक से उत्तर प्रदेश के गोरखपुर के चौरी चौरा रेल पुलिस स्टेशन पर जो मॉब के द्वारा वहाँ के 21 पुलिसकर्मियों को जलाए जाने की घटना उत्पन्न हो जाती है। इसके तहत गांधी जी जब 1922 में अब्रप्टली फरवरी में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को वापस ले लेते हैं तो उस समय में रेवोल्यूशनरी मूवमेंट्स और रेवोल्यूशनरीज मूवमेंट से जुड़े हुए क्रांतिकारियों के बीच में ये भावना आ जाती है कि वो गांधी की लीडरशिप से उस समय में डिसइंचेंटेड फील करना शुरू कर देते हैं। उनका मानना ये है कि ये लीडरशिप एक कंस्ट्रक्टिव लीडरशिप नहीं है, ये कंट्री को फ्रीडम स्ट्रगल के तहत लीड करते हुए इंडिपेंडेंस नहीं दिला सकती। और वो गांधी के नॉन वायलेंस के और गांधी के इस बाइकॉट के इस मेथड से, इस पैसिव रेजिस्टेंस के मेथड से भी बहुत ज़्यादा खुश नहीं थे। उनका मानना ये था कि कभी भी इस तरह से अंग्रेजी शासन के द्वारा भारत को आज़ादी नहीं दी जाएगी, क्योंकि हमें एक आर्म्ड स्ट्रगल, आर्म स्ट्रगल करना होगा, हथियारबद्ध विद्रोह यहाँ पर करना होगा अगर हमें भारत में सत्ता चाहिए, क्योंकि सामने वाला जो विरोधी है उसके पास सारी शक्ति है, फोर्स है, सत्ता है और वो फोर्स के साथ लड़ता है। ऐसे में आपके ऊपर जब हथियार उठाए जाएंगे तो लोग अभी इतने प्रिपेयर नहीं हैं कि वो गांधी जी की तरह इंडिविजुअली इतना स्ट्रॉन्ग पैसिव रेजिस्टेंस दिखाते हुए किसी भी तरह की हिंसा ना करें जब उनके बदन पर लाठियां पड़ रही हों। ऐसे में जब सामने वाला इतना शक्तिशाली हो तो हमें भी उन्हीं हथियारों और शक्ति का प्रयोग करना है उससे सत्या, सत्ता लेने में। इस तरह की बातें इनके द्वारा की गई और इसके तहत दोबारा से वो जो ग्रुप्स डीएक्टिवेटेड हो चुके थे, वो ग्रुप्स, ओल्डर ग्रुप्स जो है वो दोबारा से जीवित होने लगे रेवोल्यूशनरीज के 1922 ऑनवर्ड, चौरी चौरा की घटना के बाद, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के वापस चले जाने के बाद। और नए रेवोल्यूशनरीज जो youth revolutionaries non cooperation movement की वजह से एंटर हुआ था इस समय फ्रीडम स्ट्रगल के बीच में, वो न्यू रोल रेवोल्यूशनरीज भी इस समय में गांधी जी से डिसइंचेंटेड थे और उनका भी मानना था कि हमें कोई ऐसा अल्टरनेटिव प्लेटफॉर्म चाहिए जो डायरेक्ट रिजल्ट अचीव करके दे, और वो अल्टरनेटिव प्लेटफॉर्म उस समय में रेवोल्यूशनरीज ने उन यूथ को प्रोवाइड किया। ये एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है इस समय का। तो इस तरह की बैकग्राउंड आपको उस दौर में बनती हुई नज़र आती है। किस तरह से रेवोल्यूशनरीज अपनी एक्टिविटी को आगे बढ़ाते हैं ये अब आपको समझना ज़रूरी है। देखिए, होता ये है कि नॉर्थ इंडिया में रेवोल्यूशनरीज खुद को 1922 की चौरी चौरा की घटना के बाद वापस से रीऑर्गेनाइज करते हैं और उस रीऑर्गेनाइजेशन के लिए कुछ इंपॉर्टेंट जिम्मेदार पर्सनालिटीज़ हैं, जिनमें सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पर सचिंद्र नाथ सन्याल, जोगेश चंद्र चटर्जी, राम प्रसाद बिस्मिल। सचिंद्र नाथ सन्याल, जोगेंद्र, जोगेश चंद्र चटर्जी और राम प्रसाद बिस्मिल के प्रयासों से अक्टूबर 1924 में कानपुर में मीटिंग बुला करके हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन, जो कि एक आर्मी के तौर पर काम करती थी, इसका गठन किया गया। तो आपको ये क्वेश्चन अक्सर आता है कि एचआरए यानी कि हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन का गठन कहाँ पर हुआ, तो ये कानपुर में हुआ। ये कब हुआ? ये अक्टूबर 1924 में हुआ। ये किन के द्वारा किया गया? सचिंद्र नाथ सन्याल, जोगेश चंद्र चटर्जी और राम प्रसाद बिस्मिल, इन तीनों के नाम आपको याद रखने हैं। जब इस हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन का गठन किया गया तो इनकी आइडियोलॉजी क्या थी और ये क्यों पुरानी रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ से अलग थे? देखिए, आपसे पहले आपको पता था नाइनटीन ट्वेंटीज़ के पहले का जो फेज़ रहा है 1905 से 1918 के बीच में, इस दौर में भी आपको भारत में रेवोल्यूशनरीज मिले, लेकिन इन रेवोल्यूशनरीज और इन नए रेवोल्यूशनरीज के बीच में कुछ अंतर है। वो अंतर क्या है? देखिए, जो पुराने रेवोल्यूशनरीज हैं वो इंडिविजुअल हीरोइक एक्ट में बिलीव करते थे, लेकिन ये जो नए रेवोल्यूशनरीज हैं ये उनकी इस आइडियोलॉजी से डिपार्ट कर गए। ये इंडिविजुअल हीरोइक एक्ट में बिलीव ना करते हुए मास मूवमेंट में बिलीव करते थे। यानी कि 1922 ऑनवर्ड्स जो भी रेवोल्यूशनरी मूवमेंट आपको भारत में अब नज़र आएगी, ये पिछली वाली से इस वजह से अलग हो जाएगी कि इसमें आपको मास मूवमेंट नज़र आएगा as compare to the individual heroic act. Second important aspect ये है कि जो पुरानी रेवोल्यूशनरी मूवमेंट थी, उस रेवोल्यूशनरी मूवमेंट में लोगों का समर्थन और साथ लेने के लिए, लोगों को अपने कॉज के साथ जोड़ने के लिए, पैट्रियोटिज्म का जन्म करने के लिए एक रिलीजियस कनेक्टिविटी रहती थी, यानी कि वो रिलीजियस सेंटिमेंट्स को यूटिलाइज करते थे, एक धार्मिक रंग नज़र आता था, क्योंकि वो आपके पास्ट को, आपके कल्चर कस्टम मैनर को, आपकी हिस्ट्री को आपके सामने ग्लोरीफाई करते थे और उसी बेसिस पर आपके अंदर राष्ट्रवाद की भावना उत्पन्न होती थी। तो उनका एक तरह का रिलीजियस नेशनलिज्म का थॉट था। लेकिन ये जो नए रेवोल्यूशनरी थे, इन्होंने रिलीजियस नेशनलिज्म के कंसेप्ट को छोड़ा, इन्होंने सेकुलर पैट्रियोटिज्म को अपनाया। सेकुलर पैट्रियोटिज्म के तहत इन्होंने लोगों को अपने साथ जोड़ने के लिए पास्ट की ग्लोरी को, पास्ट के कल्चर कस्टम मैनर को रिवाइव करने की कोशिश नहीं की, इन्होंने उस सिस्टम को रिफॉर्म करने की कोशिश नहीं की।
इन्होंने ऑल इन ऑल एक नई कनेक्टिविटी का ज़रिया बनाया, वो ये था कि जो प्रेजेंट सोसाइटी एग्जिस्ट कर रही है इसको अपने साथ जोड़ने के लिए हमें इनके कॉजेज़ को सेटिस्फाई करना पड़ेगा। यानी कि जो इंडस्ट्री में काम कर रहा वर्कर है या जो एग्रीकल्चरल खेतों, जो फार्मिंग के सिस्टम में लगा हुआ एग्रीकल्चरल लेबरर है, हमें इनकी परिस्थितियों को समझना होगा। इस समय के जो सोशो इकोनॉमिक डेप्रिवेशंस इनके साथ कनेक्टेड हैं, उन सोशल इकोनॉमिक डेप्रिवेशंस को एड्रेस करते हुए इन मुद्दों के आधार पर इनका समर्थन लेना होगा, धार्मिक आधार पर इनका समर्थन लेना नहीं है। राष्ट्रवाद इस आधार पर इनमें जगाना होगा, हमें समाजवाद की पालना करनी होगी और उसी सोशलिज्म के तहत ये हमारे साथ जुड़ेंगे। तो ये पिछलों से पूरी तरह से अलग नज़र आते हैं यहाँ पर, क्योंकि ये उस समय की ज़मीनी हकीकत को एड्रेस करते हुए जो भी उस समय के डिप्राइव्ड सेक्शन की समस्याएं थीं उन्हें एड्रेस करते हुए उनके साथ उनके समर्थन को यकीनी बनाते हैं, उन्हें अपने साथ लेकर के आने के लिए। और इस तरह से ये पता लग जाता है कि इनके पास एक रोड मैप है और वो रोड मैप यहाँ पर नज़र आता है कि जब हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन बनाई गई उसके तहत प्रतिज्ञा ये ली गई सचिंद्रनाथ सन्याल, राम प्रसाद बिस्मिल और जोगेश चंद्र चटर्जी। बार बार हिस्ट्री पढ़ते हुए आप ये नाम दोहराया करें, इससे ही ये नाम आपको याद होते हैं। इनके द्वारा प्रतिज्ञा ये ली गई कि हम आर्म्ड रेवोल्यूशन करेंगे जो कि मास सपोर्ट से होगा। सो आर्म्ड रेवोल्यूशन होगा मास सपोर्ट से, एक मास अपराइजिंग से, जिसके तहत हम ब्रिटिशर्स से पावर सीज कर लेंगे और सीज करने के बाद एक United States of Indian Federation establish होगा। आई बात समझ में? जैसे आज की डेट में यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, ऐसा United States of Indian Federation establish करेंगे और वो United States of Indian Federation establish होगा on the basis of the universal adult franchise. तो देखिए, ये कोई सिंपल क्रांतिकारी नहीं थे कि बम मारा, किसी अफसर को ख़त्म किया और भय का माहौल पैदा किया। इनके पास एक प्रॉपर आइडियोलॉजी थी, एक प्रॉपर प्लान था। ये ऐसा मानते थे कि हमें हथियारबद्ध विद्रोह कर रहा है समाज की मदद से, यानी कि एक मास अपराइजिंग रेवोल्यूशन करना होगा, लेकिन वो करना हमें हथियारों के आधार पर, शक्ति से करना है। दूसरा ये मानते थे इसके बाद फिर क्या होगा, जब अंग्रेज चले जाएंगे तो उसके बाद करना क्या है, सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट क्या होगा, क्या फिर से वही तानाशाही आ जाएगी। यही आइडियोलॉजी लैक थी कहाँ पर, 1857 के विद्रोह में। अगर आप 1857 के विद्रोह की बात करते हैं तो उसे फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस कहते हैं। लेकिन अब उसमें हो ये रहा था कि जब आपने म्यूटिनी कर दी और दिल्ली की सत्ता से वहाँ पर अंग्रेज़ों की ध्वजा को आपने हटा दिया, तो आपने फिर से बहादुर शाह ज़फ़र को ही गद्दी पर बैठा दिया और वापस से वही ज़मींदार, वही तालुकदार, वही राजा रजवाड़े, वही एक तरह से उस प्रोटेस्ट को लीड कर रहे थे और वापस वही पोजीशंस पर बैठने वाले थे। ऐसे में होने ये वाला था कि जो फ्यूचर पॉलिटिकल सिस्टम है, जो फ्यूचर कोर्स है, वो पता नहीं था उन रेवोल्यूशनरीज को, अगर हम उन्हें रेवोल्यूशनरीज मानते हैं कि आगे सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट क्या रहेगा, स्ट्रक्चर ऑफ गवर्नमेंट क्या रहेगा। जिस कमी को यहाँ पर ख़त्म किया गया, पूरा किया गया, और वो ये था कि इनके पास क्लियर कट आइडियोलॉजी थी कि भाई आने वाले समय में होगा क्या, और वो था United States of Indian Federation का गठन। और ये किस बेसिस पर होगा, ना कोई राज शासन होगा, ना कोई किसी का शोषण करेगा, यहाँ पर सभी को वोट डालने का अधिकार होगा और एक पॉपुलर गवर्नमेंट इस्टेब्लिश्ड होगी डेमोक्रेटिक एंड सोशलिस्टिक प्रिंसिपल के बेसिस पर, और वो होगी यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज के मेथड पर। इस तरह के कंसेप्ट के साथ इन्होंने अपना कामकाज यहाँ पर आगे बढ़ाया। अब इसके तहत होता क्या है, अब मुद्दा यह है कि इनके द्वारा ये डिसाइड किया गया कि जब हम ये एक्टिविटी करेंगे तो इस एक्टिविटी के लिए हमें मास स्ट्रगल करना है। तो मास स्ट्रगल के लिए इंपॉर्टेंट ये है कि मासेस को आपके बारे में पता लगे। अब मासेस को आपके लिए पता लगेगा तो उसके लिए आपको प्रोपागंडा करना पड़ेगा। प्रोपागंडा करने के लिए आपको प्रेस का, न्यूज़पेपर का, इनका सहारा लेना आवश्यक है। आपको कई तरह की सीक्रेट सोसाइटीज़ बनाने की ज़रूरत है, उनके माध्यम से आप लोगों के बीच में जाएंगे। तो एक तो प्रेस की मदद लेनी ज़रूरी है, सीक्रेट सोसाइटीज़ की मदद लेनी ज़रूरी है लोगों के बीच में जाने के लिए। फिर सीधा डोर टू डोर कैंपेन करना भी आपके लिए ज़रूरी है। ये प्रोपागंडा करना, लोगों तक मूवमेंट को लेकर के जाना, सीक्रेट सोसाइटीज़ बनाना, इस तरह के कामों के लिए आपको पैसे की ज़रूरत होती है। और यहाँ पर पैसे की ज़रूरत के लिए इस बार ये तय किया गया कि हम अपने साथियों को नहीं लूटेंगे, यानी कि हम भारतीयों को नहीं लूटेंगे, ज़मींदारों को नहीं लूटेंगे, अरिस्टोक्रेटिक क्लासेस को नहीं लूटेंगे, व्यापारियों को नहीं लूटेंगे, क्योंकि इससे माहौल ये बनता है कि हम आतंकवादी डिक्लेयर कर लिए जाते हैं। ऐसे में इस बार यदि किसी को लूटना है तो वो अंग्रेजी शासन को ही लूटना है, उसी के खजाने को लूटना है, और उसी लूट के पैसों से हमारे पास पैसा आएगा जिसके तहत हम अपना कामकाज करेंगे। तो ये जो डकैतीज़ की जाती थी, इन्हें हम उस समय में स्वराज डकैती और स्वदेशी डकैतीज़ के तौर पर जानते थे, जिसके तहत ये उसी पैसे के दम पर अपने संगठन को बनाए रखते थे, लोगों को हथियार खरीदने के लिए, हथियार तैयार करने के लिए पैसा देते थे, प्रेस और मीडिया में अपनी बातें आगे फैल सकें इसके लिए प्रोपेगेंडिस्ट एक्टिविटी हो सके, सबका प्रयास किया जाता था इन्हीं तरीकों से। इसके तहत अब एक इंपॉर्टेंट घटना उस समय में होती है और वो है काकोरी रॉबरी। क्या है ये काकोरी रॉबरी? ये नाइन्थ अगस्त 1925 को इस घटना को अंजाम दिया गया, काकोरी की रॉबरी को। और क्या थी ये घटना, किस तरह से अंजाम दिया गया? देखिए, सहारनपुर से लखनऊ की तरफ ट्रेन को जाना था, इसे एट डाउन ट्रेन कहा गया है, आठवीं डाउन ट्रेन। डाउन ट्रेन का मतलब यह है कि जब ये लखनऊ से सहारनपुर जाती होगी इसे अप कहते हैं, जब यही वापस आती है सहारनपुर से लखनऊ ये डाउन हो जाती है। तो अप डाउन लिखा होता है ट्रेन पे, आप पढ़ लेना, डाउन एंड अप इस तरह से लिखा होता है। तो ये एट डाउन ट्रेन थी जो सहारनपुर से लखनऊ जाना था। इसे लखनऊ की ही विसिनिटी में एक गाँव था काकोरी, उस काकोरी गांव के पास 9 अगस्त 1925 को इस ट्रेन को लूटा जाना था। इसमें रेलवे का रेलवे कैश था और उसे लूटने, उसे ही लूट करके ये अपने सारे एक्टिविटीज़ और एजेंडे को आगे बढ़ाना चाहते थे। अब इस काकोरी केस में हुआ ये कि ये सभी के सभी 34 लोगों को पकड़ने का सरकार ने ट्रैप लगाया और ये पकड़े गए। अब इसके तहत क्या घटनाएं हुई हैं उसे समझना जरूरी है। देखिए, काकोरी कॉन्स्पिरेसी के तहत अशफाक उल्ला खान, राम प्रसाद बिस्मिल, रोशन सिंह और राजेंद्र लहरी को अशफाक उल्ला खान, राम प्रसाद बिस्मिल, रोशन सिंह और राजेंद्र लहरी, ये चार नाम ऑलवेज याद रखने हैं आपको। रोशन सिंह, राजेंद्र लहरी, अशफाक उल्ला खान और राम प्रसाद बिस्मिल, इनको फांसी की सज़ा दी गई। चार लोगों को काला पानी की सज़ा दी गई, यानी कि अंडमान निकोबार, और सत्रह लोगों को उम्र कैद की सज़ा दे दी गई। तो चार को फांसी की सज़ा, चार को आपने उम्र कैद दे दी, सॉरी चार को आपने काला पानी भेज दिया, सत्रह को उम्र कैद की सज़ा दे दी। लेकिन अब यहाँ पर समझने वाली बात क्या है? समझने वाली बात यह है कि जिन चार को फांसी की सज़ा दी गई थी, वो चारों ने जब फांसी की सज़ा दी है, ली है सच, वो लेने का तरीका अब से पहले नहीं देखा गया था। अशफाक उल्ला खान और राम प्रसाद बिस्मिल जब फांसी की सज़ा लेने के लिए उन जेल के गलियारों से गुजर रहे थे तो उनके होठों पर केवल और केवल गीता थी और कुरान थी। तो गीता और कुरान की आयतों को वो उन गैलोज से पुकारते गाते हुए चले गए। ये बहुत बड़ी ब्रेव एक्ट था, लोगों ने इसको देखा, प्रेस ने इसको लिखा और उनकी सोच उस समय बहुत ज़बर थी, ज़बरदस्त थी। इसमें मैं आपको राम प्रसाद बिस्मिल की लिखी हुई एक कही हुई एक बात पढ़ करके बताना चाहता हूँ। आज के लेक्चर में ये सब पढ़ करके बताना बहुत ज़रूरी होगा क्योंकि statement based question modern India से बहुत आते हैं और पूछा जाता है किसकी है, फिर मेंस में पूछा जाता है स्टेटमेंट को एलेबोरेट कीजिए, डिस्कस करिए। तो राम प्रसाद बिस्मिल कहते हैं कि we shall born again, shall meet, shall meet again and shall jointly fight once again for the cause of the motherland as comrades in arm. यानी कि वो क्लियर डिक्लेयर कर रहे हैं कि हम पुनः जन्म लेंगे, हम फिर से इस भारत माता की आज़ादी के लिए युद्ध लड़ेंगे और ऐसे ही हाथों में हाथ डाले मिलेंगे हथियार बद्ध, कोई हमें गिरा नहीं सकता। ये जो उनके अंदर एक थॉट था, ये थॉट का पर्पज़ ही यह था कि हमारा जो रेवोल्यूशन अब तक इंडिविजुअल रहा है, इसे युवा की नसों में रग रग में भर देना ये इंपॉर्टेंट है। अशफाक उल्ला खान अपने भतीजे को क्या बोलते हुए पाए गए हैं? कहते हैं मैं उस देश में जन्मा हूँ, उस भारतीय भूमि में जन्मा हूँ जिसमें मैं ये गर्व कर सकता हूँ कि इस हिंदू धर्म ने हमें एक से एक स्वतंत्रता सेनानी दिए हैं, योद्धा दिए हैं, जिनमें खुदीराम बोस और कन्हैया लाल जैसे लोग आते हैं। और सदा गर्व करना कि मैं इस धर्म के इन स्वतंत्रता सेनानियों से प्रेरित होकर के आज ये शहादत देने जा रहा हूँ। तो एक तरह से कम्युनल हारमोनी को बढ़ाने का ये उद्देश्य है, जो अब तक हिंदू मुस्लिम के बीच का डिवाइड था इसे ख़त्म करने का ये प्रयास है और एक दूसरे की रिस्पेक्ट, मतलब ये, ये कोरे स्वतंत्रता सेनानी है, ये कोरे क्रांतिकारी हैं, धर्म मायने नहीं रखता इनके लिए, ये इंपॉर्टेंट था। तो ये सेकुलर पैट्रियट थे। तो अशफाक उल्ला खान क्या कहते हैं अपने भतीजे को, you must remember that the Hindu community has dedicated great souls like Khudiram and Kanhaiya Lal. To me this is a good fortune that belonging to the Muslim community, I have acquired the privilege of following in the footsteps of those great martyrs. तो ये वो उस समय के कह के गए थे। अब इस काकोरी कॉन्स्पिरेसी के तहत जितने भी पर्सन ट्रेस किए गए, इनमें एक चंद्रशेखर आज़ाद ही थे जो बचे। चंद्रशेखर आज़ाद इसके बाद कभी टिक नहीं पाए, यह बात आपको पता होना चाहिए। लखनऊ के अमीनाबाद का वो सोलोमन बिल्डिंग, वो सोलोमन कंपनी का वो सेकंड फ्लोर का दफ्तर, यही इनका ठिकाना रहा। बस वहीं पर टिका रहते थे, वहीं पर यशपाल हुआ करते थे, वहीं पर ये खुद भी हुआ करते थे। तो ये एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। और इनके साथ हुआ करते थे एक बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन जिनका नाम है भगवती चरण वोरा। चलिए अब हम इसके आगे की कहानी को समझते हैं। 1925 नाइन्थ अगस्त काकोरी रॉबरी, ज़बरदस्त क्रैकडाउन सरकार का, इरादे पस्त हैं, चीज़ें गिर चुकी हैं, तकरीबन सबको लगा कि रेवोल्यूशनरी एक्टिविटी ख़त्म हुई। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, चीज़ें फिर से बदलेंगी, फिर से एक नई बहार आएगी। युवा पीढ़ी के अंदर अशफाक उल्लाह खान की वो बातें और राम प्रसाद बिस्मिल के कहे हुए वो शब्द मानो जैसे बिजली की तरह दौड़ रहे थे और वो तेज़ी से भारत को आज़ाद करना चाहते थे, इसके लिए योजनाएं बन रही थी। तेज़ी से युवा रेवोल्यूशनरी फिर से इकट्ठे हुए और ये एक नए दौर की गाथा लिखी जाएगी। यहाँ पर अब हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन का गठन होते आप देखेंगे। इसके तहत अब मैं आपको कुछ नाम बताता हूँ। उत्तर प्रदेश विंग से विजय कुमार सिन्हा, शिव वर्मा और जयदेव कुमार आएंगे। उत्तर प्रदेश से विजय कुमार सिन्हा, शिव वर्मा और जयदेव कुमार आएंगे। इसी तरह से पंजाब से भगत सिंह, भगवती चरण वोरा और सुखदेव आएंगे। ये एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। देखिए, चंद्रशेखर आज़ाद अभी थे और चंद्रशेखर आज़ाद की अध्यक्षता में इन सभी युवाओं ने खुद को एकत्र किया और रेवोल्यूशनरी एक्टिविटी को जिंदा रखने के लिए एक दूसरे को फिर से एक नए मैनिफेस्टो, एक नए एजेंडे के साथ आगे बढ़ने की बात की कवायद रखी। इसके तहत नाइन्थ और टेंथ सितंबर 1928 को दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान में वहाँ पर गठन किया गया हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन। और यहाँ पर सोशलिस्ट वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि इस हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन का नाम हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन रखना ये बहुत बड़ी बात है। यहाँ पर यह कंसेप्ट भगत सिंह के द्वारा दिया गया और भगत सिंह का मानना ये था कि हमें अब अपने फ्यूचर गोल के तौर पर आइडियोलॉजी क्लियर रखनी होगी कि हम किस एजेंडे के तहत आगे बढ़ना चाहते हैं और मेरे मुताबिक समाजवाद हमारा एजेंडा होना चाहिए। हमें लेबरर, वर्कर, इन सब के हितों में काम करना चाहिए। यदि हम यह नहीं कर पाते हैं तो फिर हमारे उद्देश्य किसी भी तरह से पूर्ण नहीं होंगे। इनके ऊपर तीन चीज़ों का बहुत ज़बरदस्त प्रभाव था, ये आपको पता होना चाहिए। इस समय की रेवोल्यूशनरी मूवमेंट में जिसमें सोशलिज्म बहुत तेज़ी से एंटर हो रहा है, उसमें पहली चीज़ का प्रभाव ये था कि पूरे भारत भर में इस समय में समाजवाद की एक लहर दौड़नी शुरू हो चुकी थी और कई तरह के सोशलिस्ट ग्रुप्स आपको एग्जिस्ट करते नजर आ रहे थे। दूसरी सबसे बड़ी बात, ये वो दौर था नाइनटीन ट्वेंटीज़ का जिसके बाद आपको मिलिटेंट ट्रेड यूनियंस का गठन होते नजर आ रहा था फैक्ट्रीज में, जो किसी भी वक्त स्ट्राइक करने को या अपने अधिकार और हक लेने के लिए आमादा थी, खड़ी थी। और तीसरी सबसे बड़ी बात, 1917 के बोल्शेविक रेवोल्यूशन और लेनिन का प्रभाव, सोशलिज्म का प्रभाव सिर चढ़ करके बोल रहा था पूरे विश्व भर में कि अगर ये प्रोलेटेरिएट, ये वर्कर इतने कद्दावर राज शासन से अपने दम के आधार पर सत्ता हथिया सकते हैं, तो फिर हम अगर एक बार ऑर्गेनाइज हो जाएं तो हम ये मास स्ट्रगल करके ऐसा क्यों नहीं कर सकते, वो भी आर्म्ड रिबेलियन की फॉर्म में। तो इस तरह से ये तीन चीज़ें बड़ी तेज़ी से उस समय की रेवोल्यूशनरी मूवमेंट को प्रभावित कर रही थी और उसी के तहत अब आप एक ऑथेंटिसिटी, एक सब्सटेंस देना चाहते हैं अपनी रेवोल्यूशनरी मूवमेंट को, एक दिशा बहुत ज़रूरी है। देखिए, मैं एक सवाल पूछता हूँ कि किसी को मारना है, मान लीजिए बम मार के मार दिया, ठीक है, भय पैदा कर दिया। भय पैदा करने का आधार यहाँ पर यह है कि क्योंकि अंग्रेजी शासन भारत में है और वही अंग्रेजी शासन सोशल इकोनॉमिक पॉलिटिकल एक्सप्लॉयटेशन का बेसिस है, और ये सोशल पॉलिटिकल इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन अब हम नहीं झेलना चाहते। इसके लिए हम ये रिटेलिएशन दिखा रहे हैं कि हम, क्योंकि आप सिंबल हैं उस एक्सप्लॉयटेशन के, तो हम आपको ख़त्म कर रहे हैं, ये ठीक है। लेकिन सबसे कंस्ट्रक्टिव ये चीज़ है कि आप अपने लोगों को अपने साथ जोड़ें, उसके लिए उन्हें भी एक, ये उन्हें भी एक रोड मैप दिखना चाहिए कि भाई इन्हें जब आप ख़त्म कर देंगे तो हमें फिर आप देने क्या वाले हैं, हमारे सामने क्या परोसा जाएगा और हमारी समस्याएं ये हैं, क्या इनके चले जाने से वो समस्याएं चली जाएंगी या फिर इनकी जगह हमारे ही साथी बैठ जाएंगे तो क्या हमारी समस्याएं दोबारा जीवित नहीं हो जाएंगी। ऐसे में एक आइडियोलॉजी देना, एक डायरेक्शन देना बहुत ज़रूरी हो जाता है, तब जा कर के जन समर्थन आपके साथ आता है। जब आप लोगों के अंदर यह विचार फूंक देना कि अगर आप मेरे साथ खड़े होते हैं, मैं आपको हथियारों समेत लीड करूंगा और उस तंत्र को हम गिरा देंगे। याद रखें, अंग्रेजों को गिराने की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, तंत्र को। उस तंत्र को जब हम गिरा देंगे तो जो नया तंत्र हम बनाएंगे उस नए तंत्र में आपकी सभी समस्याओं का समाधान छुपा है। तब लोग हथियार उठाने के लिए खड़े होते हैं, क्योंकि तब लोग अधिकारों के लिए खड़े होते हैं। जब आप किसी को यह एहसास दिला दें कि आपका रचाया हुआ यह पूरा का पूरा पूरी पृष्ठभूमि उनके अधिकारों की पूर्ति करने के लिए रचाई गई है, तब स्वतः ही आपको लोगों का समर्थन समर्थन मिलता है, लोग आते हैं और एक बड़ी क्रांति होती है। इस बात को आपको समझना, तो साथ जोड़ने के आधार ढूंढने होते हैं। ऐसे में समाजवादी कंसेप्ट उस समय में जोड़ना बहुत आवश्यक था और वही समाजवादी concept Hindustan Socialist Republic Association के नाम पर जोड़ा गया। मैं आपको ये बात बता दूं कि बहुत क्लियर हो चुका था इस समय में कि इंडिविजुअल हीरोइक एक्शंस अब नहीं करने हैं, हमें मास मूवमेंट करना है और हमें लोगों को अपने साथ जोड़ना है, बॉम्ब कल्ट हमें फॉलो नहीं करना है। लेकिन फिर भी घटनाएं कुछ ऐसी बन गई कि बॉम्ब कल्ट फॉलो हो ही गया। सितंबर 1928 हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन का गठन, फिरोज शाह कोटला मैदान, दिल्ली। लेकिन देखिए अक्टूबर 1928 में ही घटनाएं और चीज़ें बदलनी शुरू हो जाएंगी। थर्टीएथ अक्टूबर 1928 को साइमन कमीशन जब भारत आया, उस साइमन कमीशन की खिलाफत करने के लिए लाहौर में रेलवे स्टेशन पर जब लाला लाजपत राय खड़े हुए तो लाला लाजपत राय के सर पर लाठी मारी गई, उनका देहांत हो गया, उनकी मृत्यु हो गई। और इसी के बदले में दिसंबर 1928, देखिए सितंबर 1928 H S H S R A का बनना, अक्टूबर 1928 साइमन कमीशन की घटना की वजह से लाला लाजपत राय के सर पर लाठी पड़ना, प्रोटेस्ट में खड़े थे, ये कह रहे थे Simon go back, Simon go back, तो इनके सर पे लाठी मारी गई। 17 दिसंबर यानी कि उसी साल दिसंबर 1928 में भगत सिंह, चंद्रशेखर और चंद्रशेखर आज़ाद और राजगुरु के द्वारा पुलिस अफसर साउंडर्स को गोली मार देना। तो भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद और राजगुरु ने दिसंबर 1928 में पुलिस ऑफिसर साउंडर्स को गोली मारी, क्योंकि यह भी उस, उस उत्पीड़न में शामिल था जिस उत्पीड़न के तहत लाला लाजपत राय के सर पर लाठी पड़ी है। यहाँ तक की कहानी आपको समझ में आ गई। तो इंडिविजुअल एक्शन नहीं करते हुए भी इंडिविजुअल एक्शन किया, और जब ये एक्शन किया है, जब ये गोली मारी है, तो उस समय में पर्चे छपाए हैं, और वो जो छपे हुए पर्चे हैं उन पर्चों में का क्या, क्या कहा गया है, यह भी पढ़ना बहुत ज़रूरी है अगर आइडियोलॉजी को हम समझना चाहते हैं, वरना तो आप उन्हें समझ नहीं पाएंगे। क्या कहा जाता है पर्चों में? The murder of a leader respected by millions of people at the unworthy hands of an ordinary police official was an insult to the nation. It was the bounden duty of young men of India to efface it. We regret we had to kill a person, but he was a part and parcel of that inhuman and unjust order which was yet to be destroyed. तो ये बहुत बड़ा स्टेटमेंट था जिसके तहत उन्होंने चारों खाने चित्त कर दिए। पहली स्टेटमेंट में ये सिद्ध हो रहा है कि वो ये बता रहे हैं कि लाला लाजपत राय की हत्या एक इंसान की हत्या नहीं है, वो एक नेशनल एसेट थे, वो एक लीडर थे, मिलियंस ऑफ मिलियन लोगों के एस्पिरेशंस को रिप्रेजेंट करने वाले। लाला लाजपत राय की मृत्यु एस्पिरेशन की मृत्यु है, आकांक्षाओं की मृत्यु है, और इतनी आकांक्षाएं भारत की मर जाएं तो ये हमारी मुख्य ड्यूटी बनती है, हमारा दायित्व बनता है, हमारा नैतिक कर्तव्य बनता है कि वह राज शासन, जिस राज शासन के तहत भारतीय पूर्ण रूप से उत्पीड़ित हैं, एक्सप्लॉइट हो रहे हैं, उस राज शासन को प्रतिबिंबित करता हुआ यह एक शख्स, इसे हमें खत्म करना है। वह राज शासन जो भारत को लूट रहा है और एक अनवर्दी पुलिस ऑफिसर, ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है कि what, what do you, who the hell is police officer, होता कौन है आप? You are a simple police officer. He is representing the will, the aspiration of the masses. He is a nationalistic leader and you are simply killing the leader. So you have to realize he is not the ordinary man. He is the leader of the masses. He is the leader of the will. He is the leader of the aspirations. And to save the aspiration of the India, to save the thought and the political awakening of the India, I have to kill you because you are the part of that particular apparatus, which apparatus is continuously exploiting the country. So that was the ideology जिसमें उन्होंने साफ कहा है कि हमें रिग्रेट है, हमें खेद है कि हमें किसी को मारना पड़ा। यानी कि बॉम्ब कल्ट, असैसिनेशन के कल्ट से भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, चंद्रशेखर आज़ाद खुद को डिसोसिएट करते थे, लेकिन यहाँ पर वो क्या समझा रहे हैं कि किसी भी नूतन निर्माण के लिए नरसंहार जरूरी है। यहाँ पर अगर नरसंहार तुम्हारा होना है एक नए भारत के निर्माण के लिए जिसमें एक नया सोशल ऑर्डर आएगा, तो फिर तो ये अनिवार्य है, इसे हत्या नहीं कहा जा सकता। लेकिन क्योंकि ज़मीन पे हत्या तो हुई है, इसका खेद है, आगे यह ना हो, इसके लिए ध्यान रखना किसी लीडर की हत्या ना हो। तो ये एक बहुत बड़ी घटना थी उस वक्त की। तो इसके तहत ये सारी चीज़ें हुई, लेकिन अब चीज़ें बदलेंगी। भगत सिंह का ये मानना था कि हम कर क्या रहे हैं असल मायने में, क्या लोगों तक हमारी बात जा रही है, क्या लोग ये समझ पा रहे हैं कि हमारा पर्पस क्या है, हमारा एजेंडा क्या है, क्या एग्रीकल्चर लेबरर हम साथ जोड़ पा रहे हैं, क्या इंडस्ट्रियल वर्कर के कॉज को हम साथ में जोड़ पा रहे हैं, क्या देश की मीडिया प्रेस, क्या घर घर में यह संदेश जा पा रहा है कि हम चाहते क्या हैं। हम किसी के विरोध में नहीं हैं, हम आतंकवादी नहीं हैं, हमारा उद्देश्य ये कभी भी नहीं था। हमारा पर्पस ये है कि हम लोगों को, देश को उस गुर्बत, उस तंत्र से बाहर निकालना चाहते हैं जिसकी वजह से अंग्रेजों का शासन भारत में आया। अगर ये सिस्टम ना होता इंडिया में तो अंग्रेजी शासन ही ना आता। इसके लिए लोगों को बड़े पैमाने पर आवाज़ सुनानी जरूरी है। इसके लिए इन्होंने फ्रेंच रेवोल्यूशनरीज की आइडियोलॉजी को फॉलो किया, जिसमें अगस्त वेलेंट बहुत इंपॉर्टेंट रेवोल्यूशनरी थे फ्रांस के, और उन्हीं का मानना यह था कि बहरों को सुनाने के लिए बम फोड़ना पड़ता है, बहरों को सुनाने के लिए धमाका करना पड़ता है। तो अगस्त वेलेंट की आइडियोलॉजी को फॉलो करते हुए इन्होंने प्लानिंग की। नाइनटीन एटी, 1928 से समय आगे बढ़ गया, अब हम 1929 में आ चुके हैं। 1929 अप्रैल का मंथ है, 8 तारीख है। भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त के ऊपर ये जिम्मेदारी है। Central legislative assembly, central legislative assembly में बम फोड़ दिया गया। बम फोड़ने का दिन इसलिए चुना गया क्योंकि इस दिन पब्लिक सेफ्टी बिल और ट्रेड डिस्प्यूट बिल पास किया जाना था। पब्लिक सेफ्टी बिल के तहत wholesale arrest of the nationalist leaders approved था, जो भगत सिंह को और एच एस आर ए को स्वीकार नहीं था। ट्रेड डिस्प्यूट बिल के तहत आप उन सभी इंडस्ट्रियल वर्कर की आवाज़ बंद कर देना चाहते थे जो अपने अधिकारों के लिए स्ट्राइक करना चाहते थे। यह आवाज़ बंद करने की नीति, ये wholesale arrest of the political leaders, ये किसी कीमत पर अलाउ नहीं था और एक मौका चाहिए था अपनी आवाज़ सुनाने का। तो बहुत ही हार्मलेस, बहुत ही कम डेटरेंस, बहुत ही कम नुकसान करने वाला बम्ब सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में ऐसी जगह पर फोड़ा उन्होंने जहां पर किसी को कोई नुकसान ना हो। और उस बम्ब फोड़ने के बाद उन्होंने स्वयं अपना अरेस्ट दिया, कहीं भी एस्केप नहीं किया और ज़बरदस्त पर्चे बांटे जिसमें उन्होंने ये बताया कि वो असल मायने में चाहते क्या हैं। वो इनकलाब जिंदाबाद चाहते हैं, वो लॉन्ग लिव प्रोलेटेरिएट चाहते हैं, वो डाउन डाउन विद इंपीरियलिज्म चाहते हैं। तो down with imperialism, long live with proletariat, long live with revolution and इनकलाब जिंदाबाद, ये आइडियोलॉजी थी।
ट्रायल्स शुरू हुए। इसे हम कहते हैं assembly bomb case. Assembly bomb case में बटुकेश्वर दत्त, याद रखें बीके दत्त, ये बिल्कुल भूले ना, कंफ्यूज ना हो। असेंबली बॉम्ब केस में बटुकेश्वर दत्त और भगत सिंह के ऊपर केस चालू हुआ, लेकिन अचानक से पुलिस को बहुत से तथ्य मिल गए और उस तथ्य के तहत ये प्रमाणित हो गया कि यही भगत सिंह है जो शामिल था सॉन्डर्स के मर्डर में लाहौर में, और इसके तहत फिर राजगुरु, सुखदेव, इन सबको अरेस्ट किया। चंद्रशेखर आज़ाद फिर से एस्केप हो गए, वो हमेशा से सफल रहे। चंद्रशेखर आज़ाद ने यह प्रतिज्ञा ली थी कि किसी गोरे में जुर्रत नहीं है कि मुझे टच कर जाए। और मैं आपको बता दूं, इलाहाबाद के एल्फर्ड, एल्फर्ड पार्क में भी किसी में हिम्मत नहीं है उनको टच कर जाए। स्वयं की गोली से स्वयं की शहादत दी है उन्होंने। ये चंद्रशेखर आज़ाद का दम था, तो उन्हें कोई टच नहीं कर सकता था। उनकी मूछ का ताव ये बताता था कि जब तक ये है तब तक कोई छू नहीं सकता, मृत्यु शैया तक ये ऐसे ही जाएगी। तो चंद्रशेखर आज़ाद फिर से एस्केप हुए, लेकिन सुखदेव, राजगुरु, इन्हें अरेस्ट किया गया। किस मामले में? सॉन्डर्स हत्या मामला दोबारा खुल गया और इसे कहा गया है लाहौर कॉन्स्पिरेसी। लाहौर कॉन्स्पिरेसी के तहत फिर जब केस चला है तो उस केस के तहत मैं आपको बता देना चाहता हूं, भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु को 23 मार्च 1931 को कैपिटल पनिशमेंट मिला है, सेंटेंस दिया गया है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। तो ये था सारा सीक्वेंस। आपको लाहौर कॉन्स्पिरेसी पता होनी चाहिए, ये सारी प्रक्रिया पता होनी चाहिए। अब आते हैं कि सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में बम फोड़ा क्यों, और अब यह बात पूछी जाती है कि जब लाहौर कॉन्स्पिरेसी क्लियर हो गई तो क्या भगत सिंह डरे, क्या सुखदेव डरे? ऐसा बिल्कुल नहीं है। इनफैक्ट उन्हें जब एक जेल में किया गया मदमस्त हो गए, कहते हैं अब तो सही मायने में जश्न मनेंगे आज़ादी के इस जेल के अंदर। और ऐसे में इन्होंने वहाँ पर भी कैंपेन शुरू कर दिया। इनके साथ दुर्व्यवहार किया जाता था, इन्हें नॉर्मल क्रिमिनल्स की तरह ट्रीट किया जाता था। यहाँ पर भगत सिंह का कहना था कि we are political prisoners, we are not thief, we are not murderer, we are political prisoners. हमें उसी तरह से ट्रीट किया जाना चाहिए, हमें पढ़ने के लिए अखबार मिलना चाहिए, हमें अच्छा खाना मिलना चाहिए, हमें रहने के लिए अच्छे बैरक मिलने चाहिए, हमें अच्छी फैसिलिटीज़ मिलनी चाहिए यहाँ पर सारी, जो कि एक पॉलिटिकल प्रिजनर्स को मिलनी चाहिए। जब सरकार ने यह नहीं दिया तो फास्ट रखा। और मैं आपको बता दूं 63 डेज़ के फास्ट के बाद, लगातार 63 डेज़ का फास्ट, अप्रैल 1929 में घटना हुई है, 63 डेज़ के फास्ट के बाद थर्टीथ सितंबर 1929 को जतिन दास फास्ट करते हुए शहीद हुए। तिरसठ दिन का फास्ट। और कुछ लोग कहते हैं कि भगत सिंह का फास्ट 84 डेज़ तक चला था। तिरसठ दिन के फास्टिंग के बाद जब जतिन दास की डेथ हुई है, उसके बाद जब उन्हें लाहौर से कलकत्ता ले जाया गया है, रास्ते में ऐसा कोई रेलवे स्टेशन नहीं था जहां से गाड़ी गुजरी हो और लोग सलामी भरने ना हो। प्रत्येक आदमी नतमस्तक और वंदना करने के लिए पहुंचा है। और जब कलकत्ता ट्रेन से उतरे हैं तो क्रिमेशन ग्राउंड तक दो किलोमीटर का छः लाख लोगों का हुजूम साथ चला था। पूरे भारत भर के मीडिया में ये बात अब चर्चा का विषय हो चुकी थी। और ट्रिब्यून उस समय क्या लिखते पाया गया है, मैं आपको पढ़ करके सुनाना चाहता हूँ। If ever a man died a hero and a martyr to a noble cause, that man is Jatindranath Das. And the blood of a martyr has in all ages and countries been the seed of a higher and nobler life, better social and political order. तो वो ये कहते हैं कि सबसे नोबल कॉज के लिए और हायर स्टेचर्स के लिए अगर किसी ने शहादत दी है तो वो जतिन नाथ, जतिंदर दास, जतिन दास हैं। और ऐसे लोगों का यह जो रक्त है ये उस बीज का काम करता है जो अंकुर बन करके फूटता है एक नए सुदृढ़ सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक ढांचे के लिए, क्योंकि ये कण कण में समा जाएगा। ये इंपॉर्टेंट बात है। ऐसे में जब कोर्ट की प्रोसीडिंग्स हुआ करती थी, भगत सिंह खुल करके अपनी आइडियोलॉजी रखा करते थे और लोगों को बताया करते थे कि सही मायने में वो चाहते क्या हैं, रेवोल्यूशन होता क्या है, ये सारे कंसेप्ट का बेसिस क्या है, और उनकी इन्हीं रेवोल्यूशनरी स्टेटमेंट्स और इन्हीं चीज़ों के तहत वो क्या बताते थे, मैं आपको पढ़ करके यहाँ पर बताना चाहता हूँ। यहाँ पर वो स्टेटमेंट देते पाए जाते हैं, वो ये कहते हैं, apparently I have acted like a terrorist but I am not a terrorist. Let me announce with all the strength at my command that I am not a terrorist and I never was, except perhaps in the beginning of my revolutionary career, and I am convinced that we cannot gain anything through those methods. तो भगत सिंह के अपने आखिरी इन लेटर्स के माध्यम से ये चीज़ें साबित हुई हैं। तो कुल मिलाकर के ये सारा शुरुआती प्रकरण जो रहा, जो मैंने आपको 1924 के अक्टूबर से हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के गठन से लेकर के यहाँ तक के जतिन दास के इस पर्टिकुलर डेथ इशू तक आपको बताया, जिसमें 1931 में भगत सिंह सुखदेव राजगुरु को सेंटेंस दिया गया, जिस सेंटेंस के तहत उनका जो एक रूप पूरे भारत को दिखा वो बहुत ही भिन्न था। उनके द्वारा लगातार जब कोर्ट रूम में दलीलें दी जाती थी, वो एक से एक सवाल किया करते थे, एक से एक कंसेप्ट रखा करते थे, उसे जम करके मीडिया छापता था, लिखता था। मैं आपको क्लियर कर दूं कि वो लोग जो टेररिज्म के अगेंस्ट थे वो भी एक बार इनकी दाद देते थे कि टेररिज्म गया भाड़ में, लेकिन इनके पैट्रियोटिज्म पर हम फिदा हैं। इतनी देशभक्ति तो शायद किसी ने नहीं देखी होगी। It is a selfless. तो भगत सिंह का उस समय में इरादा ये था कि मैं एक ऐसी सोसाइटी बनाना चाहता हूँ जो पैशनलेस हो, एक्सप्लोइटेशन लेस हो, स्वयं के लिए किसी का कोई पैशन ना हो, अगर पैशन कोई हो तो केवल मदरलैंड के लिए। कोई किसी को अपने पैशन के लिए एक्सप्लॉइट ना करे, अगर कोई कुछ करे तो सिर्फ दूसरे को स्ट्रेंथन करे for the passion of the motherland. जब हम एक दूसरे को स्ट्रेंथन करेंगे तभी मदरलैंड स्ट्रांग होगी, और जब मदरलैंड स्ट्रांग हो जाएगा तो कोई गरीब ही नहीं रहेगा, कोई पिछड़ा ही नहीं रहेगा, तो किसी को किसी का शोषण करना ही नहीं पाएगा, वेस्टेड इंटरेस्ट नहीं रहने चाहिए। ऐसे में इनकी दी हुई ये दलीलें उस समय में घर घर तक पहुंच रही थी, जगह जगह पर इनकी बातें, इनके विचार उन अखबारों के माध्यम से हर रोज़ पहुँच रहे थे। और मैं आपको बता दूँ, जब ये उस फंदे तक पहुँच रहे थे जिसके तहत इन्हें शहादत मिलनी थी, इनके द्वारा गाए जाने वाले गाने, इनके द्वारा लगाए गए नारे पूरी दुनिया में गूंज रहे थे। और ऐसे में वह दिन पूरे भारत में सन्नाटे का दिन था। मानो प्रकृति जैसे सुन हुई पड़ी थी। उस दिन लोग दुकानों पे नहीं गए, स्कूल कॉलेजेस का बायकॉट कर दिया गया, सब लोगों ने व्रत रखा इनकी मृत्यु के दिन। और आपको मैं एक बात बता दूं कि घर घर में, वर्कशॉप में, फैक्ट्री में हर किसी के जगह भगत सिंह के पोस्टर लगे, फोटो लगी, लोगों ने पूजा की, वंदना की। और उस समय की ब्रिटिश रिपोर्ट कहती है कि भगत सिंह की पॉपुलैरिटी गांधी जी को राइवल कर गई थी। इस लेवल तक उनका ये स्टेटस क्रिएट हो चुका था उस पर्टिकुलर दिन के दौरान। तो कुल मिलाकर के ये सारे इवेंट थे जो मैंने आपको आपको बताया। अब मैं बात करूंगा आइडियोलॉजीज़ के ऊपर। अब हम समझेंगे हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन की आइडियोलॉजी और भगत सिंह का माइंडसेट। जब रेवोल्यूशनरी टेररिज्म को अब हमें समझना है तो इसमें हमें इन्हें भगत सिंह से जोड़ करके समझना होगा, अंडरस्टैंड करना होगा। भगत सिंह 1907 में जन्मा एक युवा, पंजाब। भगत सिंह के पिताजी कांग्रेसमैन थे और उनके चाचा जी, मैंने आपको कल भी बताया था, अजीत सिंह एक रेवोल्यूशनरी थे। बचपन से ही इस तरह के विचार रखा करते थे, गोलियां उगाया करते थे खेतों में, उनकी बुआई किया करते थे। विचार था देश को आज़ाद करने का, गांधी जी के प्रति आकर्षित थे। गदर पार्टी के हीरो करतार सिंह सराभा से प्रेरित थे, उन्हें अपना रोल मॉडल, अपना आइडियल, अपना हीरो मानते थे। और इतना वेरोशियस रीडर कोई हुआ नहीं है जितना रीड वो करते थे। हालांकि उस दौर के प्रत्येक जोगेश चंद्र चटर्जी की बात कर लें, भगवती चंद्र वोरा की बात कर लें, ये सब बहुत रीड, तब तगड़े रीडर थे। और भगत सिंह तो जेल में भी इतना रीड करते थे कि आप सोच नहीं सकते। सारा सोशलिज्म, मार्क्सवाद, लेनिन उन्होंने सारा जेल में पढ़ा है, कंप्लीट चाट के रख दिया, ख़त्म करके रख दिया। तो ये रीडिंग, ये इंटेलेक्ट, ये नॉलेज उनके अंदर बहुत स्ट्रॉन्ग थी। और मैं आपको एक, एक किस्सा बताना चाहता हूँ, अजय घोष की एक बात बताना चाहता हूँ। वो ये बताते हैं चंद्रशेखर आज़ाद के बारे में कि हालांकि हम सब में चंद्रशेखर आज़ाद थे जिन्हें इंग्लिश नहीं आती थी उतनी, लेकिन ये चंद्रशेखर आज़ाद थे जो कभी झिझके नहीं हैं, जबकि हमारे लीडर थे, हमारे सीनियर थे, कभी झिझके नहीं हमें ये पूछने से कि इसका मीनिंग बताओ मुझे हिंदी में। और सारी बातें मैंने उन्हें मैच्योर होते देखा, मैंने उनकी आइडियोलॉजी को टर्न होते देखा, मैंने उन्हें ग्रो करते देखा इतने सारी डिबेट डिस्कशंस के माध्यम से। और वो प्रत्येक बार हमें ये कहते थे कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा एग्रीकल्चर लेबरर और इंडस्ट्रियल वर्कर के लिए काम करना है। तब मुझे समझ आया कि भाषा तो आधार होती ही नहीं, ये तो विचार और सोच है, और उनके विचार बहुत कद्दावर थे उस समय में। तो देखिए, एक आदमी को इंग्लिश नहीं आती है, लेकिन वो उस लिटरेचर को, उस नॉलेज को जानना चाहता है, क्योंकि उसके अंदर एक तमस है कि उसे देश को आज़ाद कराना है। इस तरह से ये लोग अपना काम किया करते थे उस समय में। इसके लिए इन्होंने कई तरह के प्रयास किए, जैसे लाहौर में लाहौर स्टडी सर्कल क्रिएट किया भगत सिंह और सुखदेव ने, और इस लाहौर स्टडी सर्कल के तहत इन्होंने प्रयास किया कि कैसे यूथ के बीच में डिबेट कराई जाए, डिस्कशंस होनी चाहिए रेगुलर, स्टडी सर्कल बना करके हमें उन्हें बताना है रेवोल्यूशन क्या होता है, सोशलिज्म क्या होता है, मार्क्सवाद किसे कहते हैं, देश इस समय उत्पीड़ित क्यों है, इससे हमें मुक्त होने के लिए क्या क्या करना चाहिए, ये उनकी आइडियोलॉजी थी। पहला थी, इसी के तहत इन्होंने लाहौर स्टूडेंट यूनियन का भी गठन किया और उस स्टूडेंट यूनियन का पर्पज़ ये था कि ज़्यादा से ज़्यादा युवाओं को अपने साथ जोड़ो और उन्हें बताओ कि देश के हितों में काम किस किस दिशा में और किन किन आइडियोलॉजी के बेसिस पर करना है। भगत सिंह ऐसा मानते थे कि जो बॉम्ब का कल्ट है वो कल्ट किसी भी तरह से आज़ादी नहीं दिलाएगा, आज़ादी मासेज ही मासेस को दिलाएंगे। तो मास अवेकनिंग तो करनी ज़रूरी है। अब मासेज मासेस को आज़ादी दिलाएंगे तो ये कैसे होगा? इसके लिए भगत सिंह के द्वारा ही 1926 में नौजवान भारत सभा का गठन करवाया गया, जिसके सेक्रेटरी वो स्वयं बने और इसका उद्देश्य यही था देश के यूथ को, देश के लेबरर को और देश के इंडस्ट्रियल वर्कर को, agriculture labourer, worker and youth को एक साथ लेकर के आना और आगे बढ़ाना। तो इस तरह से ये बॉडीज़, ये ऑर्गेनाइजेशंस गठन करने का काम बहुत ज़बरदस्त रहा उस दौर में। और यहाँ से अब हमें समझना है भगत सिंह की आइडियोलॉजी कि वो बताना क्या चाहते थे, वो करना क्या चाहते थे। मैं स्टेटमेंट्स पढ़ूंगा बारी बारी और इन्हीं स्टेटमेंट्स को मैं फर्दर डिकोड करूंगा, आपको इनके डीप मीनिंग बताऊंगा कि वो सही मायने में क्या कंसेप्ट रखते थे, वो सोचते क्या थे, उनका पर्पस क्या था। चलिए पहला स्टेटमेंट मैं आपको बताता हूं जो 2 फरवरी 1931 के उनके लेटर में पाया गया है, जो उन्होंने यंग पॉलिटिकल वर्कर्स को लेटर लिखा था। उसमें वो कहते हैं, जिसमें मैंने आपको वो टेररिस्ट वाली कहानी बताई, वो ये स्वयं बताते हैं कि मैं किसी भी तरह से टेररिस्ट नहीं हूँ। और वो ये बताते हैं कि हाँ, शुरुआती दौर में आपको मेरे कुछ काम ऐसे नज़र आ सकते हैं जिनसे आपको एक आतंकवाद की झलक आ सकती है, लेकिन ऐसा कभी भी नहीं था। मेरा उद्देश्य कभी भी आतंकवाद नहीं रहा। मातृभूमि को आज़ाद करने के लिए, उसकी अस्मिता की रक्षा की खातिर यदि मैंने कोई कार्य ऐसा किया है तो मैं उसे आतंकवाद नहीं मानता। अब ऐसे में जब वो खुले तौर पर टेररिज्म की खिलाफत कर रहे हैं, इस कंसेप्ट के खिलाफ हैं, तो कुछ लोग ये पूछते हैं कि फिर उन्होंने टेररिज्म की खिलाफत पूरे खुले जोर पर क्यों नहीं की, उनके लिटरेचर में नज़र क्यों नहीं आता, उन्होंने लोगों को क्यों नहीं कहा कि भाई आप टेररिस्ट एक्टिविटीज़ की तरफ ना जाएं। तो इसका भी जवाब मैं आपको दे देता हूँ। इसके पीछे भी भगत सिंह की एक नोबल थॉट था। भगत सिंह पहली बात तो यह चाहते थे कि लोगों के बीच में कभी ये भावना नहीं जानी चाहिए कि मैं सज़ा से डर करके अपनी बातों को मोड़ रहा हूँ, मैं अपनी आइडियोलॉजी से रिट्रैक्ट कर रहा हूँ। मेरा कोई रिट्रैक्ट का थॉट नहीं है, मैं किसी सज़ा से नहीं डरता, मौत मुझे नहीं डरा सकती कि मैं अब अपनी उस आइडियोलॉजी को छोड़ दूँ। और दूसरी बात, मैं नहीं चाहता कि युवा पीढ़ी उस जुनून से मुक्त हो जाए जिस जुनून ने हमें क्रांतिकारी बनाया है। चाहे उन्हें चाहे उन्हें हीरोइक एक्टिविटी ही माना जाए, चाहे सरकार की नज़रों में वो आतंकवादी गतिविधियां थी, लेकिन अपनी जवानी के दिनों में उन्हीं आतंकवादी गतिविधियों का जश्न मना करके ही हमने अपने भीतर क्रांतिकारी और देशभक्ति का जोश पाला है। मैं युवा पीढ़ी को इस जोश से वंचित नहीं करना चाहता। हालांकि मैं ये ज़रूर चाहता हूँ कि उनका पॉलिटिकल पॉलिटिकल आइडल आइडियोलॉजी सेटल हो और वो उसी जुनून और जोश के साथ आगे बढ़े। तो यहाँ पर भगत सिंह कहते हैं कि राजनीतिक सोच तो एक ना एक दिन बदले नहीं है, लेकिन एक बार अगर हृदय परिवर्तन हो गया और उसमें से यदि देशभक्ति चली गई, वो जून जुनून चला गया, उसे जगाना बड़ा मुश्किल होता है और मैं ऐसा जघन्य अपराध नहीं कर सकता उन एक्टिविटीज़ को डिफेम करके। तो इसलिए उन्होंने कभी भी स्ट्रॉन्ग ऑपोजिशन नहीं किया। तो यहाँ पर भगत सिंह क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि life was bound to teach sooner or later correct politics.